नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आज हम eduteria प्रकाशन का बीपीएससी के लिए एसडीएम बनने का सपना लेकर के आए हैं। एसडीएम, साथ में बिहार एसआई में भी यह जो है क्वेश्चन काम आएंगे, क्योंकि भली भांति सभी जानते हैं कि जो बीपीएससी का पैटर्न रहता है वही जो है इसमें पूछा जाता है। तो आज हम देखेंगे, सेशन स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, प्रथम बौद्ध महासभा कहाँ आयोजित हुई थी? तो प्रथम बौद्ध महासभा जो है राजगीर में आयोजित की गई थी। अजातशत्रु के शासनकाल के दौरान जो है 483 ईसा पूर्व में जो है राजगीर में इसका आयोजन हुआ था। आपको बताते चले कि अभी तक कुल 4 बौद्ध महासभाएं आयोजित की गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दूसरा नंबर, किस गुप्त शासक ने अपने बड़े भाई की हत्या कर सत्ता प्राप्त की? तो चंद्रगुप्त द्वितीय हैं, इन्होंने जो है अपने बड़े भाई रामगुप्त, नोट कर लीजिएगा, रामगुप्त की हत्या करके सत्ता हासिल की थी। विरासत में एक बड़ा साम्राज्य प्राप्त करने के बाद उन्होंने पड़ोसी क्षेत्रों पर नियंत्रण बढ़ाकर अपने पिता समुद्रगुप्त की नीतियों को जारी रखा था। वहीं बात करें चंद्रगुप्त द्वितीय का शासनकाल के बारे में, तो इनका शासनकाल जो है 380 से 415 ईस्वी तक है। वहीं बात करें कि चंद्रगुप्त द्वितीय को ही विक्रमादित्य कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखेंगे, वर्धन राजवंश की स्थापना किसने की थी? तो वर्धन राजवंश की स्थापना पुष्पभूति ने किया था। इसके बारे में थोड़ा फैक्ट जान लेते हैं। वर्धन वंश को पुष्पभूति वंश भी कहा जाता है। गुप्तों के बाद उत्तर भारत में सबसे विस्तृत साम्राज्य की स्थापना इन्होंने ही की थी। इस वंश का उदय जो है हरियाणा, नोट कीजिए, हरियाणा के थानेश्वर में हुआ था। बाणभट्ट ने हर्षचरित में पुष्पभूति को वर्धन वंश का संस्थापक बताया है, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे, रोमन साम्राज्य से व्यापारिक संबंध किसने स्थापित किया था? तो यह जो है कुषाण वंश ने स्थापित किया था। क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे, मगध शासक बिंबिसार का चिकित्सक कौन था? तो उनका चिकित्सक जो है जीवक था। बिंबिसार, फैक्ट जानिएगा कि गौतम बुद्ध के समय में प्रसिद्ध वैद्य जीवक जो है बिंबिसार के दरबार में आया था। वहीं बात करें कि बिंबिसार मगध साम्राज्य का सम्राट था जिन्होंने हर्यक वंश की स्थापना की थी। नोट कीजिएगा, हर्यक वंश के संस्थापक कौन थे? तो बिंबिसार थे। बिंबिसार का शासनकाल नोट कर लीजिएगा कि 544 ईस्वी पूर्व से 492 ईस्वी पूर्व तक, 492 ईस्वी पूर्व तक, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे, मुस्लिम शासक जिसका साम्राज्य दार उल इस्लाम का एक भाग माना जाता है? तो इल्तुतमिश का जो है शासनकाल दार उल इस्लाम के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 7 देखेंगे, इनमें से किसने खलीफा की शक्ति का विरोध किया? तो हालांकि इसका आंसर अलाउद्दीन खिलजी होना चाहिए, लेकिन आयोग ने बाद में इसका आंसर जो है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक लगवाया है, तो इस क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 8 देखेंगे, तुगरिल खां ने किसके शासनकाल के दौरान विद्रोह किया था? तो बलबन के शासनकाल के दौरान तुगरिल खां ने विद्रोह किया था। तुगरिल खां के बारे में थोड़ा सा फैक्ट जान लेते हैं। तुगरिल खां एक तुर्की अमीर था जिसे सुल्तान गयासुद्दीन बलबन ने बंगाल का सूबेदार नियुक्त किया था। लेकिन तुगरिल खां ने कुछ समय बाद ही 1278, नोट कीजिएगा, 1278 ईस्वी में सुल्तान के विरुद्ध विद्रोह कर दिया और वह स्वतंत्र हो गया था। क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे, सर्वप्रथम किस मुगल शासक ने ब्रिटिश के विरुद्ध संघर्ष किया? तो औरंगजेब ने जो है सर्वप्रथम ब्रिटिश के विरुद्ध संघर्ष किया था। क्वेश्चन नंबर 10 देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा समाज सुधार जो है विलियम बेंटिंक ने प्रारंभ किया था? तो विलियम बेंटिंक ने जो है सती प्रथा का उन्मूलन किया था, दास प्रथा का उन्मूलन किया था और ठगों के संगठित गिरोह का दमन ये भी किया था। लेकिन धर्म परिवर्तन के कारण आयोग के प्रावधान को हटाया, ये गलत है। बाकी 1, 2 और 4 सही है। तो इसका राइट आंसर ये ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11 देखेंगे, किसने सिंध विजित कर उसका अधिकरण किया? तो नेपियर ने जो है सिंध विजित कर उसका अधिकरण किया था। क्वेश्चन नंबर 12 देखेंगे, भारत में प्रथम जनगणना किस वर्ष प्रारंभ की गई? तो भारत में जो है प्रथम जनगणना 1872 में ब्रिटिश वाइसराय लॉर्ड मेयो के अधीन पहली बार कराई गई थी। उसके बाद यह जो है हर 10 वर्ष बाद कराई गई, जिसमें प्रथम नियमित जनगणना जो है 1881 में की गई। नोट कर लीजिएगा, सभी एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर 13 देखेंगे, सुखदेव, भगत सिंह तथा राजगुरु को किस तारीख को फांसी दी गई थी? तो 23 मार्च 1931 को जो है तीनों को फांसी की सज़ा दी गई थी। क्वेश्चन नंबर 14 देखेंगे, महात्मा गांधी द्वारा 1940 में प्रारंभ किए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह के तीसरे सत्याग्रही कौन है? तो तीसरे सत्याग्रही जो हैं ब्रह्मादत्त हैं। तो वही बात करें कि व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत 17 अक्टूबर 1940 को हुआ था। 17 अक्टूबर 1940 को हुआ था। महाराष्ट्र के पवनार आश्रम से शुरू हुई थी। गांधी जी के द्वारा जो है 11 अक्टूबर 1940 को विनोबा भावे को प्रथम सत्याग्रही, विनोबा भावे को जो है प्रथम सत्याग्रही। वहीं बात करें कि दूसरा सत्याग्रही जो है जवाहरलाल नेहरू को चुना गया था और तीसरा सत्याग्रही जो है ब्रह्मादत्त थे। क्वेश्चन नंबर 15 देखेंगे, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान खुफिया रेडियो किसने प्रारंभ किया? तो खुफिया रेडियो जो है उषा मेहता के द्वारा चालू किया गया था। तो यह क्या है इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। उषा मेहता ने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अपने सहयोगियों के साथ 14 अगस्त 1942 को, नोट करिएगा, 14 अगस्त 1942 को खुफिया कांग्रेस रेडियो प्रारंभ किया था। यह रेडियो लगभग हर दिन अपनी जगह बदलता था ताकि अंग्रेज अधिकारी उसे पकड़ न सके। उन्होंने रेडियो की सहायता से आंदोलन को बढ़ावा दिया था। क्वेश्चन नंबर 16 देखेंगे, सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते हैं। तो अब्दुल गफ्फार खां जो है सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 देखेंगे, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो उनके मृत्यु ग्वालियर में हुई थी। क्वेश्चन नंबर 18 देखेंगे, बंगाल विभाजन के विषय में किसने कहा था विभाजन हमारे ऊपर बम की तरह गिराया गया है? तो यह सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने कहा था। क्वेश्चन नंबर 19 देखेंगे, सरदार उधम सिंह ने किसे मारा था? तो सरदार उधम सिंह ने माइकल ओडवायर को मारा था। क्वेश्चन नंबर 20 देखेंगे, बारदोली सत्याग्रह का सफल नेतृत्व किसने किया? तो बारदोली सत्याग्रह का सफल नेतृत्व जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था और यह सत्याग्रह 1928 ईस्वी में किया गया था। क्वेश्चन नंबर 21 देखेंगे, इनमें से कौन 1946 ईस्वी में भारत भेजे गए कैबिनेट मिशन का एक सदस्य नहीं था? तो रैमजे मैकडोनाल्ड जो है यह सदस्य नहीं थे। बाकी Sir Stafford Cripps, A.B. Alexander, Lord Pethick Lawrence ये तीनों थे। क्वेश्चन नंबर 22 देखेंगे, प्रसिद्ध गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता जो है 1931 में घटी घटना है जो 5 मार्च 1931 को हुई है। नोट करिएगा, 5 मार्च 1931। क्वेश्चन नंबर 23 देखेंगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस सत्र में पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव पारित किया था? तो लाहौर अधिवेशन 1929 ईस्वी में जो है कांग्रेस ने पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव पारित किया था। क्वेश्चन नंबर 24 देखेंगे, सुभाष चंद्र बोस ने निकोबार द्वीप को नया नाम दिया। तो सुभाष चंद्र बोस ने निकोबार द्वीप को नया नाम दिया है स्वराज द्वीप। यह 30 सितंबर 1943 को दिया गया था, 30 दिसंबर 1943 को। क्वेश्चन नंबर 25 देखेंगे, फरवरी 1922 ईस्वी में पुलिस चौकी में आग लगाने की घटना से संबंधित चौरी चौरा किस राज्य में है? तो चौरी चौरा उत्तर प्रदेश में राज्य में स्थित है। जो यह घटना जो है 4 फरवरी 1922 को घटित हुई थी।
क्वेश्चन नंबर 26 देखेंगे, खुदीराम बोस ने किस स्थान पर किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया? तो खुदीराम बोस ने मुजफ्फरपुर में जो है किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया था। क्वेश्चन नंबर 27 देखेंगे, 1942 ईस्वी में किस त्यौहार के अवसर पर जयप्रकाश नारायण हजारीबाग जेल से निकल भागे थे? तो वह दिवाली का त्यौहार था। क्वेश्चन नंबर 28 देखेंगे, बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्तमान में राज्य में शहरीकरण का स्तर क्या है? तो शहरीकरण का स्तर जो है 15.3% है। क्वेश्चन नंबर 29 देखेंगे, बिहार में खादी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो खादी के ब्रांड एम्बेसडर मनोज तिवारी हैं। क्वेश्चन नंबर 30 देखेंगे, सीता माता की विश्व की सबसे लंबी मूर्ति जो कि 251 मीटर का है, निर्माण बिहार के किस जिले में किया गया है? तो यह सीतामढ़ी में किया गया है, जो कि सीता माता का जन्मभूमि भी है। क्वेश्चन नंबर 31 देखेंगे, सूची ए के साथ सूची बी का मिलान करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ जो है बिहार के राज्यपाल जो है फागू चौहान है। बिहार के मुख्य न्यायाधीश, बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार, जो हमें मालूम है उसका पहले मिलान हम कर लेंगे। वहीं बात करें कि बिहार के मुख्य न्यायाधीश श्री संजय करोल और बिहार के मुख्य चुनाव अधिकारी जो हैं, जो बाकी बचा वही है श्री HR Srinivas. तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32 देखेंगे, बिहार में ऑपरेशन प्रहार संबंधित था। तो ऑपरेशन प्रहार का संबंध जो है शराबबंदी से है। क्वेश्चन नंबर 33 देखेंगे, हाल ही में बिहार में किस स्थान पर उत्तर भारत का पहला वार्ड रिंगिंग स्टेशन खोला गया है? तो यह भागलपुर में खोला गया है। क्वेश्चन नंबर 34 देखेंगे, निम्नलिखित में से बिहार में गिद्ध संरक्षण योजना शुरू की गई। तो गिद्ध संरक्षण योजना जो है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के द्वारा की गई है। क्वेश्चन नंबर 35 देखेंगे, बिहार में तुर्क सत्ता का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो इसका वास्तविक संस्थापक इबन बख्तियार खिलजी था। इसी के नाम पर बख्तियारपुर शहर का निर्माण किया गया है। क्वेश्चन नंबर 36 देखेंगे, बिहार के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो बिहार के प्रथम भारतीय गवर्नर सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जी थे। क्वेश्चन नंबर 37 देखेंगे, संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? तो संथाल विद्रोह के नेता सिद्धू एवं कानू जी थे। क्वेश्चन नंबर 38 देखेंगे, बिहार का चौरी विद्रोह किस वर्ष हुआ था? तो चौरी विद्रोह जो है 1798 में किया गया था।
क्वेश्चन नंबर 39 देखेंगे, किस वर्ष उड़ीसा को बिहार से पृथक किया गया? तो 1936 में जो है उड़ीसा को बिहार से पृथक किया गया था, जो कि 1 अप्रैल 1936 था। 1 अप्रैल 1936, डेट नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 40 देखेंगे, बिहार राज्य का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है। तो कुल भौगोलिक क्षेत्रफल जो है 94,163 वर्ग किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर 41 देखेंगे, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो बिहार का शोक जो है कोसी नदी को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 42 देखेंगे, बिहार के किस जिले में तेल्हाड़ कुंड जलप्रपात अवस्थित है? तो यह कैमूर जिले में अवस्थित है, तेल्हाड़ कुंड जलप्रपात। क्वेश्चन नंबर 43 देखेंगे, एशिया की सबसे बड़ी ताज़ा जल वाली गोखुर झील बिहार में कौन सी जगह पे है? तो गोखुर झील जो है कनवार झील जिसे कहते हैं या काबर झील कहा जाता है। कनवार झील या काबर झील दोनों एक ही है। यह बेगूसराय में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 44 देखेंगे, बिहार के किस जिले में सबसे अधिक सोने का भंडार मिला है? तो अभी सोने का सर्वाधिक भंडार जो है जमुई जिले में मिला है। क्वेश्चन नंबर 45 देखेंगे, बिहार के किस जिले को सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है? तो वह जिला भागलपुर है, सिल्क सिटी। क्वेश्चन नंबर 46 देखेंगे, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में महिला साक्षरता दर क्या है? तो महिला साक्षरता दर जो है बिहार का 51.50 है, यानी 51.5%। क्वेश्चन नंबर 47 देखेंगे, बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार गलत कथन को चुनिए। तो गलत कथन इसमें जो है बिहार में प्राथमिक क्षेत्र में 2.8% की वृद्धि दर हुई है, यह गलत है, बाकी सभी जो है सही है। क्वेश्चन नंबर 48 देखेंगे, शहरीकरण के बढ़ते स्तर के अनुसार बिहार के निम्न जिलों का सही क्रम चुनिए। तो इसका राइट आंसर नालंदा, मुंगेर और पटना, यानी नालंदा, मुंगेर और पटना ये हो जाएंगे शहरीकरण के स्तर के अनुसार बिहार का। क्वेश्चन नंबर 49 देखेंगे, वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए राजकोषीय घाटा बिहार के जीडीपी का कितना परसेंट होने का अनुमान है? तो यह 3.47% होने का अनुमान लगाया गया है। क्वेश्चन नंबर 50 देखेंगे, वह विकल्प चुनिए जो बिहार के सात निश्चय भाग 2 योजना का हिस्सा नहीं है। नहीं है पे ध्यान दीजिएगा। तो यह जो है सभी के लिए वायु मार्ग, यह नहीं है। बाकी युवा शक्ति बिहार की प्रगति सही है, सशक्त महिला सक्षम महिला सही है, हर खेत में सिंचाई का पानी ये भी सही है।
क्वेश्चन नंबर 51 देखेंगे, प्रति व्यक्ति आय के अवरोही, अवरोही मतलब होता है घटते क्रम, नोट कर लीजिएगा। बिहार राज्य के जिलों का सही क्रम चुनिए। तो इसका सही क्रम जो है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जिसमें शिवहर से बड़ा अररिया, अररिया से बड़ा पूर्वी चंपारण, पूर्वी चंपारण से बड़ा किशनगंज और किशनगंज से बड़ा नवादा है। घटते क्रम के अनुसार नवादा बड़ा है, उसके बाद किशनगंज है, उसके बाद पूर्वी चंपारण है, उसके बाद अररिया है, उसके बाद शिवहर है। क्वेश्चन नंबर 52 देखेंगे, आज़ाद दस्ता बिहार में किस आंदोलन के दौरान सक्रिय रहा? तो आज़ाद दस्ता जो है भारत छोड़ो आंदोलन के समय से जो है सक्रिय रहा है। क्वेश्चन नंबर 53 देखेंगे, 1946 ईस्वी में गठित अंतिम सरकार के मंत्रिमंडल में श्रम विभाग किसे सौंपा गया? तो श्रम विभाग जो है जगजीवन राम को सौंपा गया था। वहीं राजेंद्र प्रसाद की बात करें तो इनको खाद्य एवं कृषि मंत्रालय सौंपा गया था, खाद्य एवं कृषि मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर 54 देखेंगे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का सभापति चुना गया। तो यह जो है दिसंबर 1946 में इनको चुना गया था। क्वेश्चन नंबर 55 देखेंगे, 2022 के भारत के 16वें उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल में कितने सदस्य थे? तो यह 788 सदस्य थे। क्वेश्चन नंबर 56 देखेंगे, भारत का राष्ट्रपति कितनी बार पुनः चुनाव के लिए पात्र होता है? तो भारत का राष्ट्रपति जो है कितनी बार भी चुनाव लड़ सकता है और राष्ट्रपति बन सकता है, इसका कोई मानदेय नहीं है। क्वेश्चन नंबर 57 देखेंगे, लोकसभा में सामान्यतः कितने सत्र होते हैं? तो लोकसभा में 3 सत्र होते हैं, तीनों के नाम जान लीजिए। पहला होता है बजट सत्र, दूसरा होता है मानसून सत्र, तीसरा होता है शरद सत्र। क्वेश्चन नंबर 58 देखेंगे, स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो श्री MC Setalvad, यह भारत के प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर 59 देखेंगे, भारत में यदि एक राज्य का एक चुनाव लागू किया जाता है तो भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में संशोधन की आवश्यकता होती है? तो यह जो है नोट कीजिएगा, इसका राइट आंसर उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक, एक से अधिक। तो आप नोट कर सकते हैं, इसमें 5-7 हैं, जैसे अनुच्छेद 83, अनुच्छेद 85, अनुच्छेद 172, एक अनुच्छेद 174 और अनुच्छेद 356 के तहत जो है एक राज्य एक चुनाव लागू किया जाता है तो भारतीय संविधान में जो है संशोधन की आवश्यकता है। क्वेश्चन नंबर 60 देखेंगे, किस राज्य में पंचायती राज व्यवस्था नहीं है? तो नहीं है वाला प्रश्न आ गया, तो पहले है ये जान लेते हैं। तो नागालैंड में है, मेघालय में है और मिजोरम में, ये तीनों में जो है नहीं है। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 61 देखेंगे, प्रत्येक राज्य में लोकसभा की सीटों का निर्धारण परिसीमन आयोग द्वारा किया जाता है। इस परिसीमन को किस वर्ष तक रोक दिया गया है? तो यह जो है 2026 तक रोक दिया गया है। संविधान के 84वें संशोधन 2002 के अनुसार 2026 तक परिसीमन वर्ष 1971 की जनगणना के आधार पर किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 62 देखेंगे, सर्वोच्च न्यायालय एक है। तो सर्वोच्च न्यायालय जो है संघीय न्यायालय है, सही है। मानव अधिकारों का संरक्षक है, सही है। संविधान का अंतिम विवेचक है, ये भी सही है। सिविल न्यायालय है, ये भी सही है। तो सभी विकल्प इनके सही हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका ई राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 63 देखेंगे, पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा के लिए राज्य सरकार प्रत्येक 5 वर्षों में क्या गठित करती है? तो यह जो है वित्त आयोग का गठन करती है। क्वेश्चन नंबर 64 देखेंगे, जो कि भारत के भूगोल से प्रश्न है। भारत में बाघ परियोजना 1973 में चालू की गई थी, यह बिल्कुल सही है। वर्ष 2022 में राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया गया, जिसकी विषय वस्तु सभी जीवन के लिए एक साझा भविष्य का निर्माण है, यह भी बिल्कुल सही है। बाघ परियोजना बाघों को संरक्षित करने का एक कार्यक्रम था, यह भी बिल्कुल सही है। तो इसका right answer 1 2 3 option number D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 65 देखेंगे, करेवा किस प्रकार की खेती के लिए प्रसिद्ध है? तो करेवा जो है केसर के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर 66 देखेंगे, भारत का कौन सा राज्य थोरियम उत्पादन में अग्रणीय है? थोरियम के उत्पादन में केरल जो है सबसे अग्रणीय राज्य है भारत का। क्वेश्चन नंबर 67 देखेंगे, अखबारी कागज का उद्योग में निम्न में से किस स्थान पर अवस्थित है? तो यह नेपानगर में अवस्थित है। नेपानगर जो है मध्य प्रदेश में आता है। क्वेश्चन नंबर 68 देखेंगे, भारत में प्रथम कोयला खान कहाँ खोदी गई? तो भारत में पहला कोयला खान जो है रानीगंज में खोदा गया था। क्वेश्चन नंबर 69 देखेंगे, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति कौन सी है? तो वह जनजाति भील है, जो 1,69,00,000 है। नोट कर। क्वेश्चन नंबर 70 देखेंगे, सौरमंडल का प्रधान आकाशीय पिंड कौन सा है? तो प्रधान आकाशीय पिंड जो है सूर्य होता है। सूर्य सौरमंडल का मुखिया है और यह केंद्र में स्थित एक तारा है। सूर्य का जन्म जो है 4.6 बिलियन साल पहले हुआ था। नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 71 देखेंगे, पृथ्वी की आंतरिक परत नीफे के निर्माण में किन तत्वों की प्रचुरता है? तो इसमें जो है निकेल और फेरम होता है। क्वेश्चन नंबर 72 देखेंगे, भौगोलिक अपरदन चक्र संकल्पना इनमें से किसने प्रस्तुत की थी? तो यह जो है WM Davis ने प्रस्तुत किया था। क्वेश्चन नंबर 73 देखेंगे, गरजने वाला चालीसा, कुद्दू पचासा, चीखने वाला साठा पवने पृथ्वी के किस गोलार्ध में चलती है? तो यह सभी जो है दक्षिणी गोलार्ध में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 74 देखेंगे, सारगैसो सागर एक हिस्सा है। तो सारगैसो सागर जो है उत्तरी अटलांटिक महासागर का हिस्सा है। क्वेश्चन नंबर 75 देखेंगे, भारत और चीन के बीच सीमा रेखा को क्या कहते हैं? तो मैकमोहन रेखा जो है भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा को कहा जाता है। वहीं बात करें रेड क्लिफ की, तो यह रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच है। नेक्स्ट देखेंगे इंदिरा पॉइंट। तो इंदिरा पॉइंट के बारे में जानते हैं। यह भारत के निकोबार द्वीप समूह के बड़े निकोबार द्वीप पर स्थित एक गांव है। यह भारत के दक्षिणतम बिंदु भी है। डुरंड रेखा के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। डुरंड रेखा जो है यह रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान को अलग करती है। क्वेश्चन नंबर 76 देखेंगे, राजस्थान में बहुत कम वर्षा होती है क्योंकि, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा हवा किसी प्रकार की बाधाओं को पार नहीं करती है, जिसके कारण ठंडा होने के लिए आवश्यक ऊंचाई नहीं प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर 77 देखेंगे, NSSO के 68वें दौरे के आधार पर गरीबी अनुमानों के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसका right answer option number D हो जाएगा। भारत की 33.35% जनसंख्या गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन कर रही है। क्वेश्चन नंबर 78 देखेंगे, निम्न में से कौन सा भारत के सूक्ष्म उद्यम को आंशिक रूप से परिभाषित करता है? तो संयंत्र और मशीनरी या उपकरणों में 1 करोड़ रुपए से अधिक निवेश नहीं। इसका right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 79 देखेंगे, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के बारे में निम्न में से कौन सा गलत है? तो इनमें से निम्न में से जो है इसका राइट आंसर उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। इसका रीजन क्या है? इसमें कुओं का निर्माण भी किया जाता है, जल निकायों का मरम्मत और नवीकरण भी किया जाता है। इसका दो ऑप्शन मेरे हिसाब से सही, इसलिए इसका right answer option number E हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 80 देखेंगे, भंडारी समिति किससे संबंधित था? तो भंडारी समिति क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की पुनर्संरचना से था। क्वेश्चन नंबर 81 देखेंगे, राष्ट्रीय पेंशन योजना जिसे NPS से संबंधित सही कथन चुनिए। तो इसका राइट आंसर जो है NPS को पेंशन फंड नियामक और विकास प्राधिकरण द्वारा विनियमित किया जाता है। इसका right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 82 देखेंगे, जीवंत ग्राम कार्यक्रम के संबंध में सही कथन का चयन करें। तो जीवंत ग्राम है क्या? तो यह उत्तरी सीमा पर सीमावर्ती गांवों के विकास के लिए यह योजना है। क्वेश्चन नंबर 83 देखेंगे, सामुदायिक विकास का उद्देश्य क्या है? तो सामुदायिक विकास का उद्देश्य जो है आर्थिक विकास, मानव पूंजी का निर्माण, यानी इसका right answer option number E हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर 84 देखेंगे, वॉशिंग मशीन का कार्यकारी सिद्धांत क्या है?
तो वॉशिंग मशीन जो है अपकेंद्रण के सिद्धांत पर कार्य करती है। तो अपकेंद्रण होता क्या है यह जान लेते हैं। अपकेंद्रीय बल जो है केंद्र से बाहर की ओर लगने वाला बल कहलाता है। इसका एक फॉर एग्जाम्पल आप जान लें, जैसे कपड़ा सुखाने के लिए मशीन में जो उपयोग करते हैं वह अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करता है। वहीं दूध से मक्खन निकालने की मशीन भी जो है अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करती है। क्वेश्चन नंबर 85 देखेंगे, प्रकाश की गति निम्न में से किस माध्यम से न्यूनतम होगी? तो यह जो है कांच जो शीशा कहलाता है इस माध्यम से जो है न्यूनतम होगी। क्वेश्चन नंबर 86 देखेंगे, निम्न में से कौन सी सदिश राशि नहीं है? तो बल, वेग, विस्थापन, त्वरण, बल आघूर्ण यह सभी जो है सदिश राशियां हैं, जबकि गति सदिश राशि नहीं है। क्वेश्चन नंबर 87 देखेंगे, यदि धरती की घूमने की गति घूर्णन बढ़ा दी जाए तो भूमध्य रेखा पर पिंड का वजन क्या होगा? तो पिंड का वजन जो है घट जाएगा भूमध्य रेखा पर। क्वेश्चन नंबर 88 देखेंगे, गति को सर्वप्रथम किसने परिभाषित किया था? तो गति को गैलीलियो ने सर्वप्रथम परिभाषित किया था। क्वेश्चन नंबर 89 देखेंगे, आपेक्षिकता का सिद्धांत इनमें से किस वैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया है? तो सन 1915 में अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा जो है आपेक्षिकता का सिद्धांत जो है प्रतिपादित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 90 देखेंगे, एक संवाहक के तापक्रम परिवर्तन के कारण इसमें विभव परिवर्तन होता है, इस घटना को क्या कहते हैं? तो इस घटना को जो है थॉम्सन प्रभाव के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 91 देखेंगे, आवर्धक कांच में किस प्रकार का लेंस प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर 92 देखेंगे, चुंबकत्व का अनुचुंबकीय समचुंबक सिद्धांत निम्न में से किसके द्वारा प्रदर्शित होता है? तो यह प्लेटिनियम के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 93 देखेंगे, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। शुद्ध जल को नमक को घोलने से जब जल का क्वथनांक बढ़ जाता है एवं जल का हिमांक घट जाता है। वहीं दूसरा है कि जल में जब मिथाइल अल्कोहल डालते हैं तो जल का क्वथनांक घट जाता है। तो ये दोनों वाक्यांश जो दिया हुआ है यह सही है। इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी 1 एवं 2 दोनों हो जाएगा। और रसायन विज्ञान से प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर 94 देखेंगे, किस नियम के अनुसार समान ताप समान दाब पर सभी गैसों के निश्चित आयतन में अणुओं की संख्या समान होगी? तो यह जो है अवागाड्रो का नियम के अनुसार जो है समान ताप और समान दाब सभी गैसों के निश्चित आयतन में अणुओं की संख्या के समान होगी। क्वेश्चन नंबर 95 देखेंगे, परमाणु के नाभिक में कौन से मूलकण होते हैं? तो परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन मूलकण होते हैं। क्वेश्चन नंबर 96 देखेंगे, जिस धातु कर्म प्रक्रिया के अंतर्गत धातु मिश्रित अवस्था में पाई जाती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे जो है कैल्सीकरण कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर 97 देखेंगे, निम्न में से कौन से पीतल के घटक हैं? तो पीतल के घटक तांबा और जस्ता है। इसका ट्रिक भी है पिताजी, जिसमें पीतल को जो है तांबा और जस्ता से डिनोट किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 98 देखेंगे, निम्न में से किसे अनबुझा चूना कहते हैं? तो अनबुझा चूना जो है CaO है। बिना बुझे हुए चूने का रासायनिक सूत्र जो है CaO है। यह रासायनिक रूप से कैल्शियम ऑक्साइड कहलाता है, कैल्शियम ऑक्साइड। क्वेश्चन नंबर 99 देखेंगे, जंग लगे लोहे के वजन में निम्न में से कौन सा परिवर्तन होता है? तो यह लंबे समय तक इसका वजन जो है बढ़ता रहता है। क्वेश्चन नंबर 100 देखेंगे, निम्न में से किसे श्वेत धातु भी कहते हैं? तो श्वेत धातु जो है प्लेटिनियम को कहा जाता है। हालांकि इसका आयोग ने जो है ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर लिया है, तो इसको एक बार आप देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 101 देखेंगे, उत्कृष्ट धातुओं के संदर्भ में निम्न वाक्यों पर विचार कीजिए। तो इसको बड़ा कर लेते हैं। उत्कृष्ट धातुएं प्रकृति में शुद्ध रूप में प्राप्त होती है, तो यह बिल्कुल सही है। यूरेनियम एवं सीसा उत्कृष्ट धातु के उदाहरण है, नहीं ये गलत है, तो इसका राइट आंसर केवल एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 102 देखेंगे, बायोगैस का निम्न में से कौन सा अवयव प्रमुख है? तो इसका प्रमुख अवयव जो है मीथेन होता है बायोगैस का, जिसको CH4 से हम डिनोट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 103 देखेंगे, निम्न में से किस रसायन के कारण पटाखा फूटने से चमकदार लाल रंग दिखाई देता है? तो वह अस्ट्रासियम के कारण जो होता है। क्वेश्चन नंबर 104 देखेंगे, लवणता युक्त वातावरण फ्रमी पौधों को क्या कहते हैं? तो इसको जो है लवण मृदोभिद कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 105 देखेंगे, कवक पौधों में नहीं पाया जाता है, तो कवक पौधों में जो है पर्णहरित नहीं पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 106 देखेंगे, परागकण की सुपरिभाषा है, तो परागकण की सुपरिभाषा परागकण का पराग केसर के क्लोम छिद्र तक स्थानांतरित होने की क्रिया जो है परागकण कहलाता है। इसका right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 107 देखेंगे, पौधे अपना पोषक तत्व मुख्यतः किससे प्राप्त करते हैं? तो पौधे अपना मुख्य जो पोषक तत्व है वह मृदा यानी मिट्टी से प्राप्त करते हैं। क्वेश्चन नंबर 108 देखेंगे, Pine, fir, spruce, cedar, larch, cypress आदि मशहूर लकड़ी उत्पादक पौधों में से बहुत से भारत के पहाड़ी क्षेत्रों में भी पाए जाते हैं। यह सभी क्या कहलाते हैं? तो यह सभी जो है अनावृत्ति कहलाते हैं, अनावृत बीजी। क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे, 109, निम्न जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित है? तो मलेरिया जो है क्लोरोक्विन के कारण होता है।
मलेरिया के रोकथाम में जो है क्लोरोक्विन का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 110 देखेंगे, लाल रक्त कणिका विहीन जंतु कौन सा है? तो वह केचुआ है, कहने का मतलब जिसमें खून नहीं हो। क्वेश्चन नंबर 111 देखेंगे, कार्बोहाइड्रेट के अपघटनोपरांत अंतिम रूप से क्या बनता है? तो अंतिम रूप से जो है ग्लूकोज बनता है। क्वेश्चन नंबर 112, अधिक एंजाइम होते हैं, तो अधिकतर एंजाइम जो है प्रोटीन कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर 113 है, किस वैज्ञानिक चिकित्सक ने पहली बार टीकाकरण की शुरुआत की थी? तो सबसे पहले टीकाकरण की शुरुआत जो है एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया था। और सबसे पहले चेचक का टीका जो है 1798 में लगाया गया था। अब देखिए समसामयिकी से प्रश्न है, करंट अफेयर्स। क्वेश्चन नंबर 114 है, जुलाई 2022 में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे की चुनाव अभियान के दौरान गोली मारकर हत्या कर दी गई? तो शिंजो आबे जापान के जो है प्रधानमंत्री थे। क्वेश्चन नंबर 115 देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने बहुभाषावाद पर एक भारत प्रायोजित प्रस्ताव अपनाया, जिसमें पहली बार किस भाषा का उल्लेख किया गया? तो उसमें पहली बार जो है हिंदी भाषा का उपयोग किया गया था। क्वेश्चन नंबर 116 देखेंगे, यूक्रेन में रूस के सैन्य अभियानों पर चर्चा करने के लिए महासभा के आपातकालीन सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? तो यूक्रेन रूस का जो सैन्य अभियान पर आपातकालीन सत्र की अध्यक्षता जो है अब्दुल्ला शाहिद के द्वारा की गई थी, अब्दुल्ला शाहिद। क्वेश्चन नंबर 117 है, भारत ने फरवरी 2022 में युद्ध प्रभावित यूक्रेन से भारतीयों को लाने के लिए किस मिशन के तहत लोगों को निकाला? तो ऑपरेशन गंगा के तहत निकाला गया था। क्वेश्चन नंबर 118 देखेंगे, हाल ही में चीन ने सक्तेंग वन्यजीव अभयारण्य के आसपास के क्षेत्रों पर अधिकारों का दावा किया है। यह दावा करते हुए कि यह एक विवादित क्षेत्र है। यह वन्यजीव अभयारण्य कहाँ स्थित है? तो सक्तेंग वन्यजीव अभयारण्य जो है यह भूटान में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 119 देखेंगे, 2023 में G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी के लिए भारत के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश को चुना गया है? तो वह दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश को चुना गया है। क्वेश्चन नंबर 120 देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र शांति अभियानों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो संयुक्त राष्ट्र संघ शांति रक्षक बल का प्रयोग अपनी आत्मरक्षा के लिए कर सकती है, यह गलत है। शांति स्थापना अभियान केवल संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के एक प्रस्ताव द्वारा वापस लिया जा सकता है, यह बिल्कुल सही है। संयुक्त राज्य अमेरिका संयुक्त राष्ट्र शांति अभियान में सबसे बड़ा बजट योगदान करता है, यह भी बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 121 देखेंगे, हाल ही में किस देश ने संयुक्त अरब अमीरात के साथ एक मुक्त व्यापार समझौते FTA पर हस्ताक्षर किया है? तो अभी इजराइल ने संयुक्त अरब अमीरात के साथ जो है एक मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किया है। क्वेश्चन नंबर 122 देखेंगे, आर्कटिक के जलवायु की निगरानी के लिए किस देश ने अपना पहला उपग्रह आर्कटिका M launch किया है? ये VVI प्रश्न है, नोट कर लीजिएगा। तो यह जो है अभी रूस के साथ किया गया है, आर्कटिका M। Question number 123 देखेंगे, T20 international में 3000 रन पार करने वाले प्रथम खिलाड़ी कौन बने? तो विराट कोहली हैं। क्वेश्चन नंबर 124, कोविड-19 टीकाकरण की पूर्णतः सुनिश्चित करने के लिए शुरू किए गए अभियान का नाम क्या है? तो इस अभियान का नाम जो है हर घर दस्तक अभियान 2.0 है। या क्वेश्चन नंबर 125 देखेंगे, 30 जून 2022 के बाद महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री कौन हैं? तो अभी हाल ही में वहाँ चुनाव हुआ था, तो वहाँ एकनाथ शिंदे को जो है अभी मुख्यमंत्री बनाया गया है महाराष्ट्र का। क्वेश्चन नंबर 126 देखेंगे, भारत के 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर किसने हर घर तिरंगा अभियान शुरू किया था? तो केंद्र सरकार की यह पहल थी, हर घर तिरंगा वाला। क्वेश्चन नंबर 27 देखेंगे, केंद्र की नई शिक्षा नीति को लागू करने की प्रक्रिया शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो वह राज्य जो है उत्तराखंड बना है। क्वेश्चन नंबर 128 देखेंगे कि भारतीय राज्यों के राज्यपाल निम्नलिखित जोड़ों पर विचार कीजिए। तो इसका जो है राजस्थान का कलराज मिश्र सही है, उत्तर प्रदेश आनंदीबेन पटेल सही है, पश्चिम बंगाल और गुजरात ये दोनों का मिलान जो है कि गलत है। तो फागू चौहान के बारे में जान लेते हैं, यह बिहार के राज्यपाल हैं। वहीं बात करें कि सतपाल मलिक जो हैं मेघालय के राज्यपाल हैं। बाकी आप अप टू डेट हो लीजिएगा सर्च करके गूगल सर्च इंजन पे। बताते चलें कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। क्वेश्चन नंबर 129 देखेंगे, निम्न में से किस मंत्रालय संगठन ने यूथ इन इंडिया रिपोर्ट 2022 जारी किया है? तो अभी जो है सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय MOSPI के द्वारा जो है यूथ इंडिया रिपोर्ट 2022 जारी किया गया है। क्वेश्चन नंबर 130 देखेंगे, खबरों में नजर आने वाली एलना वेनिन वालारिवन, श्रेया अग्रवाल और रमिता किस खेल से संबंधित हैं? तो यह जो है निशानेबाजी जिसे शूटिंग कहा जाता है खेल से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 131 देखेंगे, हाल ही में अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय का प्रभार किसे सौंपा गया है?
तो अभी स्मृति ईरानी का जो है अल्पसंख्यक मामले के मंत्रालय का प्रभार दिया गया है। करंट क्वेश्चन है, थोड़ा अप टू डेट हो लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 132 देखेंगे। भारत के 15वें राष्ट्रपति चुनाव के लिए संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए के उम्मीदवार कौन थे? तो यूपीए के उम्मीदवार जो हैं यशवंत सिन्हा थे, वहीं एनडीए के द्रौपदी मुर्मू थे जो भी वर्तमान में राष्ट्रपति भी हैं। क्वेश्चन नंबर 133 देखेंगे। अपने उपन्यास टूम ऑफ सैंड, जिसे रेत की समाधि के लिए जो है बुकर पुरस्कार प्राप्त करने वाली, तो वह अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जो है गीतांजलि श्री को दिया गया था। उनकी कृति कौन थी? रेत की समाधि। क्वेश्चन नंबर 134 देखेंगे। बिहार से किसे 2022 में दादा साहब फाल्के भारतीय टेलीविज़न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दीप श्रेष्ठ को जो है अभी यह पुरस्कार दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 135 देखेंगे। बिहार के ऋतिक आनंद ने ब्राजील में आयोजित 24 समर डेफ बैडमिंटन ओलंपिक में भारत के लिए कौन सा पदक जीता है? तो अभी भारत के लिए उन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर 136 देखेंगे। सुनंदिनी कार्यक्रम संबंधित है। तो सुनंदिनी कार्यक्रम जो है आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 137 देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत के बजट 2022-23 की प्राथमिकताओं से संबंधित नहीं है? तो नहीं है वाला प्रश्न है, तो इसमें जो है विनिवेश संबंधित नहीं है, बाकी सब संबंधित है। इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको सेशन अच्छा लगा होगा। अगर सेशन अच्छा लगा होगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।